आग्रा के सरवादिक लोग प्रिये चैनल सीन्यूस के आप को आज ही गुगल प्ले स्टोर से डाउन्लोड करें सीन्यूस चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें नियू आग्रा श्वेत में पानी के अबाब में महिला की आलू के फसल सूख कर बरबाद हो गई पीड़ता का आरोप है कि परिवार के लोग चियूवल का पानी नहीं दे रहे इस वज़े से फसल सूख गई है इस समन में सेस्पी से शिकायद भी की गई है नियू आग्रा के नगला हवेली की रहने वाली लक्ष्मी सिंग मंगलवार को कलेक्टरिट पर स्सपी से दुखडा रोने के लिए पहुची लक्ष्मी सिंग का कहना है कि उसके पती हर चरण सिंग की संदिग्द परिसितियों में मौत हो गई थी पोस्ट मौटम में जहर से मौत की पुष्टी हुई थी लक्ष्मी का रोप है कि पती की मौत के बाद परिवार के लोग उसे परिशान कर रहे हैं ट्यूबैल का पानी नहीं दे रहे हैं जिससे उसकी साथ भीगा आलू की फसल सूख कर नश्ट हो गई है लेकिन दरोगा सब नहीं पहुंचे थे महां पर देखने के लिए जब मैं यहां से बापिस रही थी पांट दिन में तो उनका रास्ते में फोन आया था कि आप कहा पर हमें देखा तो मैंने यह बोला जिन खेत वाले को मैं खेत दिया वो आपको दिखा देंगे कि मेरी लेकिन वो नहीं देखने के लिए आखिर में मेरी साथ भीगे आलू की फसल नश्ट हो गई है और जो दरोगा जी है वो पूरी तरह उनकी तरफ है अकेले में ब्यान लेना चाहते हैं लक्षमी सिंग का रोप है कि पती की मौत के बाद उसकी मेडिकल स्टोर को परिवार के लोगों ने अपने नाम पर करा लिया है इसकी शुकायत थनन यूआगरा पर की गई लेकिन कोई कारवाई नहीं हुई S.S.P. ने कारवाई का श्वासन दिया है लक्षमी सिंग का कहना है कि पती की मौत के बाद वहे दौनों बच्चों के साथ धिंडोरा हिंडोनी सिटी माई के में रह रही है वहे दर उधर भटक रही है लेकिन नयाएं नहीं मिल रहा C.News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट